Hello student, Kavya classes SPN में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कंप्लीट जूलॉजी के क्रम में हम लोग कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज हम लोग सॉल्व करेंगे फाइलम पोरीफेरा का पार्ट फर्स्ट। चलिए आइए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए टीजीटी, पीजीटी या LT grade biology के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं, तो इसलिए प्रत्येक क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से सुनना और समझना। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is not a name for sponge spicules. निम्नलिखित में से कौन सा स्पंज स्पिक्यूल्स, मतलब स्पंज की जो कंटिकाएँ होती हैं उनके लिए एक नाम नहीं है। तो मोनोक्सॉन तो होता है, टेट्राक्सॉन होता है, ट्राइक्सॉन भी होता है, लेकिन एक्सॉन नहीं होता। एक्सॉन किस में पाया जाता है? नर्व्स में पाया जाता है, तंत्रिका कोशिकाओं में होता है एक्सॉन। तो ऑप्शन हो गया करेक्ट ए, ए ऑप्शन हो गया पहला। दूसरा है most important character of all sponges. सभी Sponges का एक इम्पोर्टेंट लक्षण है, कौन सा है? सीलेंट्रॉन। सीलेंट्रॉन तो सीलेंट्रेटा में पाई जाती है। हर्बीवोरस न्यूट्रिशन ज़रूरी नहीं है कि हर्बीवोरस हो। कोइनोसाइट्स, कोइनोसाइट्स पोरीफेरा में ही यानी Sponges में ही पाई जाती हैं। तो करेक्ट ऑप्शन सी हो गया हम लोगों का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, which of the following feature is universally present in all sponges. मतलब सभी Sponges में ऐसा कौन सा लक्षण है जो हर जगह के Sponges में पाया जाता है, सभी प्रकार के Sponges में होता है। मरीन हैबिटेट तो ज़रूरी नहीं है, फ्रेश वाटर होगा तो फ्रेश वाटर में भी ये पाए जाते हैं, तो पहला गलत हो गया। B presence of spicules, spicules presence भी होते हैं या एबसेंट भी होते हैं, तो दूसरा भी गलत हो गया। Presence of spongocoel, presence of spongin fibres, तो स्पंजिन फाइबर्स ज़रूरी नहीं है कि सब में पाए जाएं, किसी किसी में कैल्शियम कार्बोनेट होता है, किसी किसी में सिलिका होता है, तो करेक्ट ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। स्पंजियोसील सब में मिलेगी, हर Sponges में। अगला है collar cells are characteristic of collar cells. Collar cells को बोलते हैं कोइनोसाइट्स। कोइनोसाइट्स किस में पाई जाती हैं? Sponges में होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखते हैं पांचवा क्वेश्चन, Sponges possesses possess sponges में पाया जाता है no tissue, epithelial tissue only, epithelial and connective tissue only, all four types of tissue. मतलब सभी प्रकार के टिश्यू पाए जाते हैं या एपिथेलियल टिश्यू या कनेक्टिव टिश्यू दोनों पाए जाते हैं, या केवल एपिथेलियल टिश्यू या कोई टिश्यू नहीं पाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें कोई टिश्यू नहीं होता है, नो टिश्यूज, केवल केवल सेल्स होती हैं। नेक्स्ट है <coughs> Sponges are characteristic characterised by, sponges का लक्षण है कोइनोसाइट्स, कोइनोसाइट्स पाई जाती हैं, कैनाल सिस्टम भी पाया जाता है। सी है one exit and innumerable mouthlets, मतलब एक जो है एग्जिस्ट मतलब बाहर निकलने के लिए, पानी निकलने के लिए एक निकास और कई माउथलेट्स, तो ये भी सही है क्योंकि माउथलेट्स क्या होते हैं, इसके ऑस्टिया, ऑस्टिया जो इस पर छिद्र होते हैं ये कई होते हैं, तो ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा इसमें, डी ऑप्शन सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सातवां। A sponge differs from all other metazoans in having, मतलब Sponges जो हैं अन्य मेटाजोन से किस प्रकार से भिन्न हैं। नर्व सेल्स पाई जाती हैं, नहीं होती इनमें। एब्सेंस ऑफ ब्लड, ब्लड तो नहीं होता है, ब्लड तो और भी, भी नहीं होता है, जैसे <coughs> सिलेंट्रेटा में भी नहीं होता है, ये भी मेटाजोन है। मतलब प्रोटोजोआ को छोड़कर बाकी सब कैसे हैं, मेटाजोआ हैं। Numerous mouthlets and one exit, कई जो हैं माउथलेट यानी जो इसके ऑस्टिया होते हैं छिद्र, और एक एग्जिस्ट एक निकास, तो सी सही है, यही बिल्कुल डिफर है सब में। अगला है इन Sponges there is, Sponges में कौन सी सिमेट्री होती है, सिमेट्री मतलब सममिति। पहला ऑप्शन है रेडियल सिमेट्री, ये तो होती है, अच्छा रेडियल सिमेट्री पाई जाती है लेकिन ज़रूरी नहीं सब में रेडियल हो। ट्रू सीलोम नहीं होती इनमें। A single exit and numerous of mouthlets, ये सही है सी वाला। Sponges में एक सिंगल निकास और कई ओस्टिया होते हैं जिससे पानी शरीर में एंटर होता है, इन्हें माउथलेट्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नमा animals divide <coughs> sorry animals devoid of respiratory, मतलब कौन से एनिमल्स में डिवॉइड मतलब एबसेंट, कौन से एनिमल्स में रेस्पिरेटरी मतलब श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र और परिसंचरण तंत्र ऑर्गन जो हैं ये एबसेंट होते हैं, तो किसमें होते हैं, Sponges में।
ना ही इनमें रेस्पिरेशन के लिए कोई ऑर्गन स्पेशल होता है, ना ही एक्सक्रीशन के लिए, ना ही सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। सब कुछ किससे होता है? Water base, water canal system से ही होता है, तो डी ऑप्शन सही है। अगला है दसवां question, which of the following are multi cellular grade of grade organisation, मतलब बहुकोशिकीय स्तर का किसका संगठन है, तो किसका है? Sponges का। प्रोटो प्रोकैरियोट्स में तो प्रोटोप्लाज्म ही होता है, वर्टिब्रेट्स में तो ऑर्गन सिस्टम होता है, सिलेंट्रेट्स में तो टिश्यूज़ पाए जाते हैं, नर्वस टिश्यू वगैरह बन जाता है। नेक्स्ट है ग्यारहवा, ऑर्गेनाइजेशन इन Sponges, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन होता है? सेलुलर ग्रेड का होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है ट्वेल्थ नंबर का question, animal nature of sponge was established by, sponge का एनिमल नेचर जो है किसने इस्टेब्लिश किया था? तो एक साइंटिस्ट थे एलिस, एलिस ने बताया था ये एनिमल है। क्यों बताया था? तेरहवा क्वेश्चन सुनिए, इसमें क्लियर हो जाएगा। Animal nature of sponges is shown by, sponges का एनिमे, एनिमल नेचर क्या है? तो होलोजोइक न्यूट्रिशन, मतलब जंतु सम इसमें पोषण होता है, जंतुओं की तरह भोजन ग्रहण करते हैं, पचाते हैं और अवशोषण करते हैं, इसके बाद जो बचा हुआ भोजन है उसको निकालते हैं। तो जंतु सम हो गया पोषण, सेलुलोज भी नहीं पाया जाता है, presence of ciliated larva, ciliated larva भी पाया जाता है, तो <coughs> करेक्ट हो जाएगा इसमें, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है, तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा चौदहवां क्वेश्चन है, मोस्ट Sponges आर, मतलब अधिकतर Sponges होते हैं असिमेट्रिकल, मतलब असममित, बायलेटरली सिमेट्रिकल यानी द्विपार्श्विक सममिति, वर्टिकली सिमेट्रिकल या रेडियली सिमेट्रिकल। तो अधिकतर कैसे होते हैं? देखो दोनों सिमेट्री पाई जाती है, इसमें रेडियल भी पाई जाती है और असिमेट्रिकल भी होते हैं। तो अधिकतर पूछ रहा है अधिकतर कौन से होते हैं, तो अधिकतर होते हैं असिमेट्रिकल, ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ए स्पंज इज ए, एक स्पंज होता है कौन सा होता है? फिल्टर फीडर, सरफेस फीडर यानी सतह के सतह पर फीड करता है, बॉटम फीडर यानी तली पर करता है फीड, फिल्टर फीडर होता है क्योंकि इसके ऑस्टिया फिल्टर की तरह काम करते हैं, इससे पानी अंदर जाता है। अगला है सोलहवां नंबर क्वेश्चन है, characteristic of sponges is, sponges का एक लक्षण है परफोरेटेड बॉडी, बॉडी में छिद्रित होती है, तो ये तो लक्षण हो गया। अगला ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। Link between living and non living ऐसा नहीं है। एक्वेटिक, एक्वेटिक तो बहुत से एनिमल्स होते हैं, तो ये भी नहीं, तो करेक्ट कौन सा हो जाएगा? ए वाला। सत्रहवां है which structure in a sponge correspond to mouth of other animals. तो कौन सा स्ट्रक्चर जो है अन्य एनिमल्स के माउथ की तरह बिहेव करता है, तो वो ऑस्टिया है। ऑस्टिया जो इसमें छिद्र होते हैं उन्हें बोलते हैं ऑस्टिया। तो बॉडी पर जो छिद्र होते हैं, पोर्स होते हैं, जिसके कारण इन्हें पोरीफेरा कहा जाता है, ये ऑस्टिया माउथ की तरह व्यवहार करते हैं। और ऑस्कुलम काहे की तरह व्यवहार करता है? एग्जिस्ट की तरह। एग्जिट मतलब निकास की तरह काम करता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवां, Sponges form side line of evolution hence called. Sponges में एक अलग एवोल्यूशन, एक अलग तरह का उद्विकास दर्शाते हैं, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? पैराजोआ भी कहा जाता है। तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Sponges का दूसरा नाम क्या है? पैराजोआ। पोरीफर्स भी बोलते हैं, Sponges भी बोलते हैं और पैराजोआ भी बोलते हैं। मेटाजोआ का ही एक पार्ट है ये पैराजोआ। उन्नीसवां क्वेश्चन है which is correct for sponges. Sponges के लिए कौन सा सही है? Single mouthlet and innerable exit, ये तो सही है। सिंगल एग्जिस्ट ये गलत है, सॉरी, क्योंकि सिंगल माउथ नहीं होता है, ये गलत है। बी वाला सही है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? <laughs> बी सही हो जाएगा। रेडियल सिमेट्री तो पूरी पूरी नहीं होती क्योंकि ये असिमेट्रिकल भी होते हैं, तो इसलिए ये जो है असिमेट्रिकल भी होते हैं, तो ये सी वाला गलत हो जाएगा। वैसे ऑल ऑफ द अबव पहला ही गलत हो गया, तो all of the, all of the above होना ही नहीं चाहिए। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? बी। अगला है बीसवां क्वेश्चन, Sponges आर, Sponges होते हैं कैसे होते हैं? पिलेजिक। पिलेजिक मतलब जो पानी के भीतर रहें। फ्री स्विमिंग जो स्वतंत्र रूप से तैरते रहें, तो ना ही पानी के भीतर रहते हैं, मतलब बीच में रहें, जो पानी ना तली पर ना सतह पर, बीच में रहें, वो पिलेजिक बोले जाते हैं। फ्री स्विमिंग मतलब स्वतंत्र रूप से तैरने वाले तो ऐसे भी नहीं होते हैं। प्लैंकटॉनिक यानी ऊपरी सतह पर तैरने वाले तो ऐसे भी नहीं होते, तो कैसे होते हैं? सेसाइल। सेसाइल का मतलब होता है स्थिर, ये स्थिर होते हैं, ये गमन नहीं कर पाते। करेक्ट ऑप्शन डी हो गया। इक्कीसवां है the phylum name Porifera was given by. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। पोरीफेरा नाम किसने दिया था? तो ये दिया था रॉबर्ट ग्रांट ने।
ठीक है, तो डी ऑप्शन सही होगा। मीजोहिल इज फाउंड इन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, लगातार दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। मीजोहिल किसे कहते हैं? मीजन काइम का दूसरा नाम है मीजोहिल, मीजन काइम। जो एक्टोडर्म और पिनेकोडर्म के बीच में जो एक नॉन सेलुलर मतलब अकोशिकीय स्तर होता है उसे मीजन काइम बोलते हैं। ये पीसीएस का क्वेश्चन है। तो ये किस में पाया जाता है? पैराजोआ में। अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि पोरीफेरा को पैराजोआ कहते हैं। देखो पीसीएस में कितना घुमा दिया, एक तो मीजन काइम को मीजोहिल लिख दिया और पोरीफेरा को पैराजोआ लिख दिया। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? ए। अगला है तेईसवां क्वेश्चन, Sponges have, Sponges में पाई जाती है रेडियल सिमेट्री, ये तो पाई जाती है, एसिमेट्री भी होती है, तो सी सही हो जाएगा। तो ये कौन सा हो जाएगा? सी, बोथ ऑफ these. अगला है which of the following is not associated with Porifera, निम्नलिखित में से पोरीफेरा से संबंधित नहीं है। कोइनोसाइट है संबंधित क्योंकि इन्हें कॉलर सेल्स भी कहते हैं या फ्लैजिलेटेड सेल्स कहते हैं। टोटीपोटेंसी मतलब एक सेल से, एक सेल से पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाना क्या कहलाता है? टोटीपोटेंसी कहलाता है। तो ये भी पाई जाती है इसमें क्योंकि आर्कियोसाइट्स होती हैं, ये टोटीपोटेंट सेल्स होती हैं। मेटाजेनेसिस इनमें नहीं पाई जाती है, तो मेटाजेनेसिस किसमें पाई जाती है? ओबिलिया में। डी ऑस्कुलम, ऑस्कुलम भी इसमें पाया जाता है। तो कौन सा हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन इसमें? ये हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन बी। ये मेटाजेनेसिस से संबंधित नहीं है, इस किसमें होता है? ओबिलिया में, सीलेंट्रेटा में होता है, ओबी, ओबिलिया में। पच्चीसवां क्वेश्चन है which of the following is not a sponge, निम्नलिखित में से कौन सा स्पंज नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखो सायोना नहीं है, सायोना किसमें आता है? सायोना जो होता है ये सायोना मेंबर है, ये सिफेलोकॉर्डेटा का है शायद ये मेंबर, ये इसमें नहीं आता है। नेक्स्ट है छब्बीसवां क्वेश्चन। छब्बीसवां क्वेश्चन है the non cellular layer present between pinacoderm and choanoderm. Choanoderm और पिनेकोडर्म के बीच में जो नॉन सेलुलर लेयर पाई जाती है उसका नाम क्या है? तो अच्छी तरह से जानते हैं हम लोग, मीजन काइम, इसे मीजोहिल कहते हैं, मीजोहिल भी कहते हैं, मीजोहिल। तो ये ध्यान रखना ए है। इसमें क्या है, which of the following is called republic of cells, कोशिकाओं का गणराज्य किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? Sponges को कहते हैं।
अगला है अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, which of the following is not a sponge. निम्नलिखित में से कौन सा स्पंज नहीं है, मार्क कीजिए। तो स्पंज कौन सा नहीं है इसमें, स्पंजी कोला नहीं है इसमें, बाकी सभी साइकॉन भी स्पंज है, फेरोनिमा भी है, क्लायोना भी है। स्पंजी कोला ये स्पंज नहीं है, ये एक आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। ठीक है, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए और क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो इसको लाइक ज़रूर कर देना, और चाहते हो अगर और कोई भी इसको पढ़े तो अपने दोस्तों को भी इसको सब्सक्राइब कर, मतलब जो है सेंड कर देना, शेयर कर देना, जिससे वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।